Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है Twinflames जाने Journey पूरा करने का मूल सिद्धांत क्या है। प्रियो, जिस प्रकार यह कहा जाता है कि Twinflame Journey विश्वास पर आधारित है, इसका आधार ही विश्वास है। यदि आपके पास विश्वास है तो आपको ये Journey दिखाई देगी, लेकिन यदि विश्वास नहीं है तो इस Journey में आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा। ये एक भ्रम बनकर रह जाएगा। यह एक आत्मिक Journey है, इसीलिए इस Journey की जो सच्चाई है, इसके अंतर्गत जो अद्भुत व अलौकिक बातें हैं, वो आप तभी जान सकते हैं यदि आपके पास विश्वास है। उसी प्रकार विश्वास के साथ जुड़ा हुआ है कर्म, क्योंकि दोनों का एक जोड़ है। जब तक कर्म नहीं करेंगे तब तक ये Journey पूरी नहीं हो सकती। यदि आप विश्वास करते हैं इस Journey पर, तो इस Journey को पूरा करने के लिए आपको कर्म करना पड़ेगा और कर्म के अनुसार आपको अपने भीतर कार्य करना पड़ेगा। इनर वर्क, मेडिटेशन, ध्यान, इसी के द्वारा आप अपनी शिव शक्ति को बैलेंस कर सकते हैं और उसके द्वारा अपनी इस Journey में आगे बढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार विश्वास और कर्म का एक साथ है, एक जोड़ है, जो एक चमत्कार को उत्पन्न करता है, एक मिरेकल को लाता है। कोई भी आध्यात्मिक यात्रा विश्वास और कर्म के बिना अधूरी है। इसीलिए कहा जाता है कि Twinflame Journey में विश्वास और कर्म का बहुत महत्व है। विश्वास और कर्म का वर्णन धर्मशास्त्र में भी मिलता है। कृष्ण से लेकर क्राइस्ट तक ने इसके विषय में बातें कही हैं। जिस प्रकार श्रीमद् भगवत गीता जो कहता है, कर्म तो कर लेकिन फल की चिंता मत कर, ये कर्म प्रधानम है। गीता में कर्म को महत्व दिया गया है और इसके अध्याय तीन में कर्म योग का सिद्धांत बताया गया है। इसके अनुसार कर्म को अनासक्ति भाव के साथ बिना किसी लाभ व अपेक्षा के करना कर्म योग है। कर्म योग यहाँ पर गीता में योग का अर्थ है मन का समत्व भाव ही योग है, जिसमें मनुष्य सुख दुख, लाभ हानि, जय पराजय, योग वियोग को समभाव से चित्त में रखता है। सिद्धि व असिद्धि, सफलता व विफलता को समभाव रखता है।
कर्मों का कुशलता से संपादन करना, इस प्रकार कर्म करना कि वो बंधन न उत्पन्न कर सके। तो इस प्रकार कर्म योग का सिद्धांत बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि कर्म योग आत्मिक ज्ञान को उत्पन्न करता है। कर्म के द्वारा ही ईश्वर की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। एक गृहस्थ भी ईश्वर को प्राप्त कर सकता है, मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। अब इसी प्रकार होली बाइबल के नया नियम याकूब अध्याय दो के चौदह से छब्बीस पद में लिखा है, हे मेरे भाइयों, यदि कोई कहे कि मुझे विश्वास है पर वह कर्म न करता हो तो उससे क्या लाभ? क्या ऐसा विश्वास कभी उसका उद्धार कर सकता है? वैसे ही विश्वास भी यदि कर्म सहित न हो तो अपने स्वभाव में मरा हुआ है। निदान, जैसे देह आत्मा बिना मरी हुई है, वैसे ही विश्वास भी कर्म बिना मरा हुआ है। ये बात वचन में लिखकर आया है। यहाँ पर ईश्वर यही कहते हैं कि विश्वास के साथ कर्म का होना भी जरूरी है, क्योंकि यदि कर्म नहीं है तो विश्वास मरा हुआ है। इसका एक उदाहरण है, जैसे एक विद्यार्थी जो पढ़ता है उसे अगली क्लास में जाने के लिए एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा। उसका विश्वास है कि वो पास हो जाएगा, लेकिन उसे पास होने के लिए कर्म करना पड़ेगा, यानी कि उसे मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छी रीति से पढ़ाई करनी पड़ेगी, तभी वो पास होकर अगली क्लास में जाएगा। लेकिन यदि वो मेहनत नहीं करता तो वो फेल हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका तात्पर्य क्या है? उसका विश्वास तो था लेकिन कर्म नहीं था, क्योंकि यदि विश्वास के साथ कर्म भी होता तो वो पास हो जाता। उसी प्रकार Twinflame Journey में भी यदि आप विश्वास करते हैं कि ये जर्नी है, लेकिन इस जर्नी को पूरा करने के लिए आप इनर वर्क, मेडिटेशन या खुद पर जो काम किया जाता है वो नहीं कर पाते, तो आपकी Twinflame Journey कहीं ना कहीं स्टक हो जाती है, क्योंकि इसमें विश्वास के साथ कर्म भी जरूरी है। विश्वास और कर्म का जोड़ ही इस जर्नी को आगे बढ़ाता है। आपको मालूम है कि बहुत से लोग कहते हैं कि हम पर लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता, चाहे हम कितनी भी टेक्निक लगा ले हम सफल नहीं होते। क्यों? क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन में भी कर्म योग का सिद्धांत लागू होता है।
99% लोग असफल हो जाते हैं। सिर्फ कुछ ही मात्र लोग होते हैं जो इसमें सफल हो पाते हैं। क्योंकि यदि कोई काम किसी उद्देश्य से, किसी स्वार्थ से किया जा रहा है तो कर्मयोग का सिद्धांत लागू नहीं होगा और इसकी वजह से फल की प्राप्ति नहीं हो सकती। क्योंकि कर्मयोग का सिद्धांत ये है कि जब आप बिना किसी शर्त, बिना किसी स्वार्थ के कार्य करते हैं तो ब्रह्मांड स्वयं आपके लिए कार्य करने लगता है और सारी परिस्थिति आपके अनुकूल हो जाती है। तो इस प्रकार उस कार्य में आपको फल की प्राप्ति होती है। तो इसीलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर भी कर्म योग का सिद्धांत लागू होता है। तो जिस प्रकार कहा जाता है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन के द्वारा आप संसार की हर एक वस्तु को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन ट्विन को नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी कर्म योग का सिद्धांत लागू होता है। क्योंकि चाहे कोई वस्तु हो या किसी मनुष्य को पाने की इच्छा, यदि वहाँ पर कोई उद्देश्य है, कोई स्वार्थ परकता है, तो वहाँ पर कर्मयोग का सिद्धांत लागू नहीं होता और इसीलिए फल की प्राप्ति भी नहीं होती। इसीलिए यदि कोई मनुष्य यदि Twinflame Journey में है और अपने ट्विन को पाने के उद्देश्य से इनर वर्क कर रहा है, मेडिटेशन ध्यान कर रहा है, तो इसकी वजह से उसमें एक स्वार्थ परकता है, एक इच्छा, एक लालसा है और इसी वजह से कर्म योग का सिद्धांत यहाँ पर लागू नहीं होगा और फल की प्राप्ति नहीं होगी। तो यहाँ पर यदि आप ईश्वर को प्राप्त करने के लिए, स्वयं को प्राप्त करने के लिए या अपने उद्देश्य से जुड़ने के लिए कार्य कर रहे हैं, इनर वर्क मेडिटेशन कर रहे हैं, तभी आपको फल की प्राप्ति होगी। क्योंकि यहाँ पर आपकी कोई लालसा या कोई इच्छा नहीं है। आप जो भी काम कर रहे हैं वो लालसा से रहित होकर कर रहे हैं, निस्वार्थ भाव से कर रहे हैं, इसमें कोई शर्त नहीं। इसीलिए यहाँ पर कर्म योग का सिद्धांत लागू होगा और आपको फल प्राप्त होगा।
तो जिस प्रकार श्रीमद् भगवद गीता में श्री कृष्ण जी ने कर्म की महत्ता को बताया है, उसी प्रकार बाइबल में जीसस ने विश्वास के साथ कर्म को भी महत्वपूर्ण बताया है। तो इस प्रकार धर्मशास्त्र में यही बात अंकित है कि विश्वास और कर्म दोनों जरूरी है, चाहे वो कोई भी Journey हो, लेकिन एक आध्यात्मिक जर्नी को पूरा करने के लिए विश्वास और कर्म दोनों जरूरी है। इसीलिए Twinflame Journey में इसका एक महत्वपूर्ण स्थान है और इसके बिना ये जर्नी पूरी नहीं हो सकती। तो यदि आप Twinflame Journey में हैं तो विश्वास करिए कि आप इस जर्नी को पूरा कर सकते हैं और उसके साथ आपको कर्म करना भी ज़रूरी है, यानी कि खुद पर काम, इनर वर्क, मेडिटेशन, ध्यान, ईश्वर को समर्पण और कोई भी काम बिना किसी उद्देश्य, बिना किसी स्वार्थ परकता के ईश्वर को समर्पण के साथ कीजिए ताकि आपको उसके फल की प्राप्ति हो। तो इस प्रकार आज हमने इस विषय पर बात की। होप सो आपको हेल्प करे। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all.